गुड मॉर्णिंग फ्रेंड्स आपके अपने यूटूब चैनल जोग्रापी जंक्शन पर आपका हार्दिक स्वागत है आज अपन बात करेंगे एक विकर्ण मापनी को किस प्रकार से बनाए जाता है तो विकर्ण मापनी में आपन देखते हैं जब से पहले प्रसंग क्या क कि एक अनुपात 36 निरुपक बिन पर एक विकर्ण मापनी बनाए जिसके उपर तीन गज दो फिट और पांच इंच तक की दूरिया प्रदसित कीजिए पहले इस प्रसंग को सवाल करता है एक इंच अगर मानचित्र को प्रदसित करता है तो दरातल को गरेगा बरबर 36 कि एक गज प्रसंग में सबसे बड़ी कई कोंसी गज यह गज में 36 इंच होता है तो 36 का बाग दिया तो 6 इंटू 6 इंटू 36 इंटू 36 तो पीछे बज़गे 36 इंच के उपर मेरे को 6 गज दरसन है तो इसको मैं बराबर टुकड़े करूंगा यहां पे 3 से तो मैंने यहां प अपन इसके बराबर 6 टूकड़े कर दें जैसे देखो मैंने यहां पे एक विकर्ण मापनी बने यह 15 सेंटीमेटर लंबी 6 इंच का मतलब ही होता है आपका 15 सेंटीमेटर लंबा फिर इसको अपन ने किस परकार से सोल कर रहा है जैसे पहला बाग हो गया जीरो फिर हो गया एक दो तीन चार और पांच गच यह इस परकार से फिर मैंने आपको कहा था यह एक टुकड़ा कितने का हैं के एक गच में तीन फिट होते हैं तो इसके मैंने तीन टुकड़े कर दिये एक दो और तीन फिट यह अब एक फिट में कितने इंच होते हैं आपको पता है एक फि 10-12 और यह बार है क्या हो गए आपके इंच हो गए 12 अब आपको प्रसंद में देखना क्या पुचा गए प्रसंद में मेरे को पुचा गए तीन गज तो पहले तो इन सभी लाइनों को अपन लंबूत मिला देते हैं इस परकास से एक दो तीन चार पांश सब को मेरे को पूच बलेक कर दिया थोड़ा गयरा करें पर मेरे को पूचा गया 5 इंच तो किसे सीथ में खिंचेंगे 5 इंच ने क्यूंकि 5 इंच आपको दर्सा आना तो इस परकार आपको क्या आपको दर्सा किसको 3 के गज 2 फ ΤMP ृपांच यहां पर इंच लिक दे ने यह इंच यह वाला तो इस परकार से अपन इसको दस रह सकते है इसको और भी अपन टुकडे कर सकते हैं लेकिन अभी अपन के जो प्रसन के अनुसार है वो अपन इस परकार से टुकडे या अपन छे इंच के अपन दो का भी बाग दे सकते हैं तीन का भी बाग दे सकते हैं दो टुकडे भी कर सक में और आप हमारे इस वीडियो को जरूर लाइक सेर और सब्सक्राइब करें और अपने जो साती दोस्त हैं उनके पास भी यह वीडियो जरूर पहुंचाएं दन्यवाद